एक ही बात कह रहे हैं, इसी को अलग अलग नाम से बोलते हैं, है ना। जॉइंट डिजीज आप इसे आर्थराइटिस कह लो, डीजेनरेटिव कह लो, मतलब ग्रीस घिस गई ऐसे बोलते हैं। अब नए नए नाम पकड़ने से तो ठीक नहीं होगा, रीजनरेशन करवाना पड़ेगा। तो रीजनरेशन नहीं होता क्या आपके शरीर में? मैं दो तीन चीजों को आपको कनेक्ट करके बताता हूँ रीजनरेशन के साथ में कैसे रीजनरेशन बढ़ाना है। पहली बात, दवाइयों से डीजनरेशन बढ़ रहा है। कौन सी दवाइयां? केमिकल दवाएं, क्योंकि आपका शरीर केमिकल दवाइयों के लिए डिजाइन नहीं होता।
ठीक है हाँ?
तो जितना केमिकल डालोगे उतने शरीर का रीजनरेटिव फैक्टर खराब होगा, क्योंकि उतना शरीर उस मेडिसिन को बाहर निकालने के लिए काम करता है। 500 मिलीग्राम पैरासीटामोल खाओगे ना तो चार सौ नाइन, four hundred ninety five, चार सौ पचानवे मिलीग्राम आपका शरीर निकालेगा पानी में डिसॉल्व करके। अब उसको जो मेटाबॉलिज्म पे काम करना था वो तो आपको टॉक्सिन को निकालने के लिए काम, तो आपका रीजनरेशन तो ठीक से होगा नहीं। तो जो भी आपके डीजनरेशन हो रहे हैं ना, इसके लिए एक मेजर जो रिस्पॉन्सिबल है वो है आपके केमिकल मेडिसिन। दूसरा फैक्टर, जब भी आपके शरीर के अंदर भोजन इस्तेमाल करने की क्षमता कम होगी, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर या मेटाबॉलिक वीकनेस होगी, तो आपके अंदर रीजनरेशन ठीक नहीं होगी। ये मैंने पहले ही कनेक्ट कवर कर लिया कि लाइफस्टाइल डिसऑर्डर का मतलब क्या होता है, मेटाबॉलिक वीकनेस। वो कैसे होती है? सांस रोकने की क्षमता अगर आपकी कम हो गई तो आपके अंदर मेटाबॉलिक वीकनेस आएगी, उसको बढ़ा दो तो मेटाबॉलिज्म ठीक होगा, और कोई चारा नहीं। ठीक है। तीसरी बात, degenerative disease का इस वजह से, क्योंकि इसके अंदर दो चीज इन्वॉल्व है, एक तो आपका इम्यून फैक्टर, इम्यून फैक्टर। जब भी आपकी इम्यूनिटी हाई रहेगी, यानी ऑटो इम्यून डिसऑर्डर अगर आपके शरीर में रहेगा तो डीजनरेशन तो होगा ही, क्योंकि मेटाबॉलिज्म वीक होता है आपका ना। इम्यूनिटी और मेटाबॉलिज्म उल्टा काम करते हैं, इम्यूनिटी बढ़ेगी तो मेटाबॉलिज्म वीक होगा, मेटाबॉलिज्म बढ़ेगा तो इम्यूनिटी बैलेंस होती है। ये कैसे आपने देखा होगा, जैसे ही आपके शरीर में कोई भी बीमारी आती है आपकी भूख कम हो जाती है, खास करके सबको वायरल हुआ होगा, जैसे ही वायरल बॉडी में आता है आपकी भूख बंद हो जाती है, जीभ में स्वाद नहीं आता, तो मेटाबॉलिज्म नीचे गया, इम्यूनिटी बढ़ गई। खतरे से निपटने का जो नियम है, इम्यूनिटी कहते हैं उसको, वो बढ़ गया और मेटाबॉलिज्म कम हो गया। तो मेटाबॉलिज्म हमेशा कम हो जाएगा जब इम्यून फैक्टर बढ़ जाएगा। इम्यून फैक्टर यानी आपको खतरे से निपटने का जो सिस्टम है बॉडी का। इसका मतलब क्या हुआ, आप कोई ना कोई खतरा डाल रहे हैं या शरीर के अंदर खतरा है, तभी तो इम्यूनिटी हाई होगी। तो ऐसा खतरा क्या होता है, जिस चीज के लिए आपका शरीर नहीं बना वो चीज आपके लिए खतरा है।
आप केमिकल शरीर में डालते हैं, वो आपके लिए खतरा है, तो इम्यूनिटी हाई होगी। आप जो फूड खा रहे हैं, भोजन कर रहे हैं, वो हाइब्रिड है, इनऑर्गेनिक है, प्रोसेस्ड है, और शरीर उसको ठीक से पहचानता नहीं है, तो वो खतरा है आपके लिए, आपके शरीर के लिए। एनवायरमेंट अगर आप बदल देते हैं, वातावरण बदल देते हैं, तो जो सांस ले रहे हैं वो ही खतरा बन जाता है। सोशियो इकोनॉमिक सिचुएशन जो है, सामाजिक और व्यापारिक जो आपके आपके सोसाइटी में जिस तरीके से चल रहा है, अगर वो अलग हो जाए, ऐसा हो जाए जो आपको नहीं समझ में आ रहा, तो शरीर को खतरा आ जाएगा। सोशियो इकोनॉमिक सिचुएशन बदल दोगे तो खतरा आ जाएगा। तो खतरा जब भी आएगा तो इम्यूनिटी बार बार आपकी उठेगी, इसी को ऑटो इम्यून डिसऑर्डर कहते हैं। ठीक है, आजकल बहुत बढ़ रहा है। इसके लिए एक ही एक ही चीज उपाय है, कोई दवाई से तो ठीक होगा नहीं, क्योंकि दवाई से तो हुआ है, मेटाबॉलिज्म वीकनेस दवाई की वजह से हुई है और कोई प्रूफ नहीं है, सौ साल में कोई प्रूफ नहीं है दवाई खा के किसी की आर्थराइटिस ठीक हुई हो। सौ साल में कोई प्रूफ नहीं है किसी का रूमेटाइड या ऑटो इम्यून डिसऑर्डर ठीक हुआ हो। सौ साल में कोई कोई प्रूफ नहीं है कि न्यूरो रीजनरेशन दवाई खा के होता है। सौ साल में कोई प्रूफ नहीं है कि बोन का कोई डिसऑर्डर या डिसीज जो है दवाई खा के ठीक हुआ हो। सौ साल में कोई प्रूफ नहीं है कि मसल से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम दवाई खा के ठीक हुई हो। और भी देखेंगे तो सारी बीमारियां, diabetes, blood pressure, heart disease, thyroid, cancer, सौ साल में कोई प्रूफ नहीं है कि एक भी ऐसी प्रॉब्लम ठीक होती है दवाई का। तो अभी क्या करना पड़ेगा? पहली बात तो आपको आप, अपनी आंखें खोलनी पड़ेंगी, आपको समझना पड़ेगा कि आप जो सोल्यूशन देख रहे हैं वो केमिकल मेडिसिन में अगर आप उसका सोल्यूशन देखेंगे तो आप प्रोग्रेसिवली बर्बाद होते जाएंगे। अभी क्या कर सकते हैं? अभी क्या कर सकते हैं? पहली चीज, अपने बॉडी का टॉलरेंस बढ़ाना है। झेलने की क्षमता बढ़ाएंगे तो आप बचे रहेंगे। झेलने की क्षमता का मतलब होता है सांस रोकने की क्षमता। अगर वो बढ़ाएंगे तो आपके बॉडी का टॉलरेंस बढ़ेगा। एग्जाम्पल लेके देख सकते हैं, आप 10 किलो का वेट उठाइए, कैसे टॉलरेट करते हैं, कैसे उठाते हैं, सांस रोक के। 20 किलो उठाना है तो ज्यादा सांस रोकना पड़ता है। तो जितना टॉलरेंस अपने शरीर का झेलने की क्षमता बढ़ाएंगे उतना ही आप बचे रहेंगे। मगर वो बढ़ाना जो है हमेशा सांस रोकने की क्षमता बढ़ा के ही हो पाएगा और कोई दूसरा तरीका नहीं।
पहला पार्ट। दूसरा पार्ट, आपको अपना मेटाबॉलिज्म ठीक करना पड़ेगा। मेटाबॉलिज्म को और भी एक तरीके से, जैसे जोर लगाने की, की, की क्षमता बताया, मेटाबॉलिज्म को मैं आपको सांस के फॉर्म में, सांसों के टर्म्स में एक फॉर्मूले के रूप में बता देता हूं। One is to four is to two, यानी आप पांच सेकंड की सांस भरेंगे बी, तो आपको कम से कम बीस सेकंड का रोक के और उसके बाद दस सेकंड का छोड़ना। अगर ये आप आराम से कर पाएंगे तो आपके मेटाबॉलिज्म आपके शरीर का ठीक होगा, वरना तो नहीं होगा। तो इसके लिए एक फॉर्मूले से प्रैक्टिस करना पड़ेगा। मगर उसके पहले आपके शरीर में क्या कमजोरी हो गई इसका हम डायग्नोसिस करते हैं, इसे कहते हैं प्राण शक्ति डायग्नोसिस। उसके बाद आपको फॉर्मूला देते हैं, तो इसलिए कस्टमाइज देते हैं। तो मेटाबॉलिज्म आपको बढ़ाना पड़ेगा, टॉलरेंस बढ़ाएंगे, मेटाबॉलिज्म बढ़ाएंगे, तो आप देखेंगे कि आपकी इम्यूनिटी बैलेंस आउट हो जाएगी। आपके ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स जो है वो ठीक होने शुरू हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद रीजेनरेटिव फैक्टर्स, रीजनरेशन का फैक्टर आपके शरीर में बढ़ेगा। बिना उसके, बिना मेटाबॉलिज्म ठीक किए, बिना, बिना इम्यूनिटी को ठीक किए, बिना टॉलरेंस ज्यादा हुए, बिना आपके रीजनरेटिव फैक्टर्स को एनहांस किए, रीजनरेशन तो नहीं होगा, है ना। तो ये केवल आइडियाज हैं जिसके आप ऊपर आपको बता दिया जाता है कि रीजनरेटिव डीजनरेटिव डिजीज है भाई, मगर आपको पूछना चाहिए, अगर आप बोल रहे हैं ये डीजनरेटिव डिजीज है तो रीजनरेशन कैसे करवा सकते हैं, और उसका एलोपैथी में कोई इलाज नहीं है। ज्यादा से ज्यादा स्टेरॉइड दे के रीजनरेशन करवाने की कोशिश करेंगे, आपकी सारी सिस्टम बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। तो रीजनरेशन आपका शरीर करता है। सबसे पहली बात याद रखें, your body can reverse your disease, nobody else can reverse your disease. आपकी बीमारी को कोई दवाई नहीं ठीक कर सकती, कोई फूड ठीक नहीं कर सकता, कुछ और चीज बाहर से खाने से नहीं ठीक कर सकती। दवाई चाहे केमिकल हो चाहे आयुर्वेदिक हो, लेना है तो आयुर्वेदिक बेटर है, केमिकल लेना है तो शॉर्ट टर्म के लिए लें, थोड़े समय के लिए लें, लंबे समय के लिए ठीक नहीं है बिल्कुल भी। तो आपका शरीर, उसका स्ट्रेंथ फैक्टर, उसके अंदर कई ऐसी चीजें हैं, कार्य करने की क्षमता अपने अंदर की, दक्षिण बल कहते हैं इसको, हार्ट के काम करने की क्षमता, गृहपत्य अग्नि कहते हैं, मेटाबॉलिज्म की क्षमता, हाँ, इस तरीके की चीजों को स्ट्रेंथ फैक्टर आपके शरीर के, आवानी अग्नि कहते हैं, है ना। किस तरीके से आपका शरीर फंक्शन कर, फंक्शनल एबिलिटी, इसको जब तक आप इंप्रूव नहीं करेंगे तब तक बीमारी तो कोई भी ठीक नहीं होने वाली। सौ साल में कोई प्रूफ है ही नहीं, तो आपकी बीमारी तो ठीक नहीं होने वाली। आपका शरीर कर सकता है आपकी बीमारी ठीक, provided you give it a chance, आप इसको मौका दें। अभी हम क्या कर रहे हैं, इसको टॉर्चर कर रहे हैं, हर समय टॉर्चर करते हैं।
ये शरीर गर्मी बढ़ा के वायरस को मारता है। आप फट से जैसे ही फीवर होगा पैरासीटामोल खा लेते हो, फीवर डाउन कर देते हो। उल्टी होगा उल्टी बंद कर दोगे, दस्त होगा दस्त बंद कर दोगे, कुछ भी करना चाहेगा वो फट से एक दवाई खा के उसको बंद कर देते। दर्द होगा दर्द काट देंगे। तो हम अभी अपने शरीर को टॉर्चर करने में लगे हुए हैं बचपन से। ये टॉर्चर जब तक आप छोड़ोगे नहीं तो ये शरीर कैसे ठीक करेगा अपने आप। तो अपने स्ट्रेंथ फैक्टर बढ़ाएँ और उससे फिर आप देखेंगे ये सब चीजें रीजनरेशन बढ़ जाता है आपके शरीर का और आपकी सिचुएशन पहले से तो बहुत ही बेटर, आपकी लाइफ की क्वालिटी बहुत इंप्रूव हो जाएगी।